Hello friend, SP education में आपका हार्दिक स्वागत है। आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं Bihar STET 2024 के बारे में बात करने वाले हैं। और जैसा कि मैंने आप लोगों से कहा है कि हम लोग Commerce का जो है Bihar STET जो ग्रुप रहने वाला है, जो सब्जेक्ट रहने वाला है, वो हम लोगों का Commerce है। हम लोगों ने Financial accounting की क्लासें जो हैं, Financial accounting की क्लासों की बात करते हैं, वो भी आप लोगों की सुचारू रूप से चल रही हैं। और अगर हम लोग बात करते हैं इनके फाइनेंशियल अकाउंट के थ्योरी की क्लास की, तो वो भी आप लोगों की अच्छी तरीके से चल रही हैं। Income tax में मैंने पहले भी जो क्लासें बनाई हुई हैं, बाईस तेईस क्लासें पहले बनी हुई हैं, अगर आप लोगों ने नहीं देखी हैं तो उनको ज़रूर देखें। और अगर आप लोग अब देखना चाहते हैं तो अभी मैंने फ़िलहाल में पाँच क्लासें कर दी हैं, पाँच क्लासें हो चुकी हैं। ये हम लोगों का टॉपिक नंबर जो है वो तीन रहने वाला है। जैसा कि मैंने सिलेबस के अकॉर्डिंग मैं आप लोगों को वन बाई वन चीज़ों को क्लियर कराने की कोशिश कर रहा हूँ। अब रहा कि ये जो हम लोग अगर मेरी क्लासों से बेनिफिशियल होंगी या नहीं होगी, मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ कि ये आप लोगों के Bihar STET क्वालिफिकेशन में क्वालिफाई करने के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली हैं। इस इतना दावा तो नहीं कर सकते हैं कि आप लोग हो ही जाएंगे, ठीक है। अगर आप लोग सेल्फ स्टडी भी करेंगे और साथ ही साथ में क्लासें भी देखेंगे तो आप लोगों को बहुत ही मदद मिलेगी और आप लोग क्वालिफाई हो जाएंगे, ठीक है। तो Income tax की क्लास हम लोग करने वाले हैं। ये exemption of income tax under section दस की बात करने वाले हैं हम लोग। तो अंडर सेक्शन दस में है कि अंडर सेक्शन दस में और तेईस एफ एफ में है, ठीक है। धारा दस अड़तालीस डी में है और धारा अड़तालीस ई में है। तो मतलब अलग अलग में अलग अलग बातों में इनका उल्लेख है, ठीक है। हम लोग इनके बारे में अच्छी तरीके से जानने वाले हैं। तो ये पार्ट वन रहने वाला है। इसमें कुछ क्वेश्चन आप लोगों को एमसीक्यू के भी दिखने वाले हैं, लेकिन जब पार्ट टू आएगा तो उसमें सिर्फ एमसीक्यू ही एमसीक्यू आप लोगों को बताएंगे और जो भी चीज़ें आज की क्लास में रह जाएंगी उनको भी मैं आप लोगों को क्लियर कराने की कोशिश करने वाला हूँ। तो अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगती है, बाद में आप लोगों को अच्छी लगती है, तो प्लीज़ आप लोग SP Education चैनल को सब्सक्राइब कर लें, टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लें, ठीक है, जिससे मुझे कोई इन्फॉर्मेशन देनी होती है आप लोगों को तो वो मैं आप लोगों को वहाँ तक पहुँचा सकता हूँ, ठीक है। और अपने कम्युनिटी पोस्ट में भी आप लोग देखिए कि कम्युनिटी पोस्ट में भी मैं आप लोगों को न्यूज़ जो है देता रहता हूँ कि जैसे मान लो इसी से संबंधित जो है, चलो बाद में बात करेंगे। अगर हम लोग बात करते हैं आज की क्लास की, और आज की क्लास में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, तो हम लोग पढ़ने वाले हैं कर मुक्त आयों को पढ़ने वाले हैं, ठीक है। कर से मुक्त आय, कर से मुक्त आय कौन सी आय होती है, तो इसके बारे में अगर हम लोग जानते हैं तो अगर हम लोग यहाँ पर लिखना चाहते हैं तो ठीक है, जैसे मैंने कुछ बातें आप लोगों को ज़रूर लिख के बताऊंगा, क्योंकि अगर मैं बात करूं तो मैं जो है पूरी डिटेल में क्लास आप लोगों को लिखने को तो पूरी लिख सकता हूं, लेकिन कुछ बातें मेरी ज़रूर रह जाती हैं, फिर मुझे लगती हैं कि अब मुझे ये बातें ज़रूर बतानी चाहिए, तो वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि कर मुक्त आय से आशय क्या है। वैसे तो नीचे लिखा हुआ है, लेकिन दूसरी भाषा में अगर हम लोग बात करते हैं तो कर मुक्त आय से आशय, ठीक है, कर मुक्त कर मुक्त आय, कर मुक्त आय से आशय, कर मुक्त आय से आशय उस आय से है, उस आय से, उस आय से है, उस आय से है जो ना कुल आय में, जो जो ना कुल आय में, कुल आय में, जो ना कुल आय में जोड़ी जाती है, जोड़ी, सॉरी, कुल आय में जोड़ी जोड़ी जाती है और ना ही, और और ना ही, और ना ही उस पर, और ना ही उस पर, उस पर, उस पर कर, आयकर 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 लगाया जाता है। तो मतलब कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि करमुक्त आय से आशय उस आय से है जो ना तो कुल आय में जोड़ी जाएगी और ना ही उस पर हम लोग आयकर लगाते हैं। तो ये हमारा करमुक्त आय है और इसके बारे में हम लोगों को अच्छी तरीके से मालूम है, ठीक है। अगर हम लोग बात करते हैं तो करमुक्त आय से आशय के बारे में मतलब हम लोगों को जानकारी हो गई है। लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पर इनके परिचय के बारे में, ठीक है, तो इनके परिचय के बारे में समझ लेते हैं। वैसे तो लिखा तो यही है, लेकिन अगर आप लोगों को जो भी भाषा में अच्छा लगता है उसमें आप लोग देख लीजिए कि आयकर अधिनियम, आयकर अधिनियम कौन सा है हम लोगों का, तो आयकर अधिनियम कौन सा है, 1961 है, ठीक है। सबसे पहले आयकर किसने लगाया, तो ये बात आप लोगों को जरूर बतानी है, ठीक है। तो ये आप लोग ये कमेंट में आप लोग बताइए कि सबसे पहले भारत में, सबसे पहले भारत में, भारत में, भारत में, भारत में सबसे पहले आयकर, आयकर किसने लगाया, ये क्वेश्चन आप लोगों को बताना है, ठीक है। ये कमेंट बॉक्स में आप लोगों को कमेंट भी करना है, ठीक है, जिससे आप लोगों को मुझे ये लगे कि हाँ आप लोगों के द्वारा जो है रिस्पॉन्स हमें मिलता है, ठीक है। तो ये जरूर करें आप लोग, ठीक है। तो परिचय के बारे में सबसे पहले आयकर अधिनियम 1961 के अनुसार कुल, कुल, कुल यहाँ पर लिखा हुआ है कि कुल आयों को करमुक्त आय रखा जा गया है, ठीक है। अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर, सॉरी, यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि कुछ आयों को, कुछ आयों को करमुक्त रखा गया है। ऐसी मतलब कि यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि कुछ आय, कुछ आय ऐसी भी हैं जिन्हें करमुक्त रखा गया है।
करमुक्त आय ऐसी आय हैं जिन्हें करदाता की कुल आय की गणना में शामिल नहीं किया जाता। ऐसी आयों पर कर की गणना नहीं होती है। जिन आयों पर कर की कर नहीं लगता है उन्हें हम लोग क्या कहते हैं? तो उन्हें कर मुक्त आय कहते हैं। उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें कर मुक्त आय कहते हैं। ठीक है, ऐसी आयों को चार भागों में विभाजित किया जाता है। चार भाग करें चाहे तीन भाग करें हम लोग, इन भागों से यहाँ से क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन इनके अंदर से जरूर क्वेश्चन आएगा, वो मैं अभी आप लोगों को बताने वाला हूँ। कुछ पॉइंट मैंने लिख के रखे हैं आप लोगों के लिए कि आप लोगों को बताना हो, जो नहीं लिखा है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। ठीक है, चलो यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं, सबसे पहले सबसे पहले सबसे पहले लिखा हुआ है कि सभी करदाताओं के लिए करमुक्त आय, मतलब कि ऐसे करदाता जो सभी के लिए, मतलब ऐसी जो करदाताएं, ऐसी आय जो सभी करदाताओं के लिए करमुक्त होती है, इसको हम लोग प्रथम भागों में, प्रथम भाग में इन्होंने बांट दिया है। ठीक है, मतलब कि यहाँ पर अगर हम लोग बात कर सकते हैं कि प्रत्येक करदाता के लिए, ऐसा नहीं है कि मतलब ये है, ये, ये आएंगे इसमें, ये आएंगे इसमें, ऐसा नहीं है। सभी मतलब कि सभी जो है टैक्स पे करते हैं उनको, उनके लिए ये करमुक्त आय हैं। ठीक है, अभी वो हम लोग पढ़ेंगे प्रत्येक प्रत्येक करदाता के लिए पर जो भी टैक्स देता है उस उसमें से सभी को ये जो है, जो छूट है उन, उन सभी को मिलने वाली है। तो ऐसे कौन से लोग होते हैं और उन्हें कौन सी जो चीज़ है, ऐसी कौन सी जो छूट है जो उनको मिलती है। ठीक है, करमुक्त आय ऐसी कौन सी है जो उन सभी को छूट मिलती है। दूसरा है कि अनिवासी करदाताओं के लिए करमुक्त आय। अनिवासी जो भारत से, भारत के निवासी नहीं है, मतलब कि अनिवासी हैं। एक होते हैं निवासी और एक होते हैं अनिवासी। ठीक है, निवासी वाले में मैंने अच्छी तरीके से आप लोगों को पढ़ाया था कि निवासी जो होते हैं, निवासी जो होते हैं वो देखो, सबसे पहले यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं, चलो बता ही देते हैं, कुछ चीज़ें आप लोगों को बताना भी ज़रूरी है बीच बीच में, कि जैसे मान लो कि व्यक्ति है, अब व्यक्ति जो है वो दो प्रकार का होता है, या तो वो निवासी होगा, ठीक है, या तो वो निवासी होगा, या फिर वो क्या होगा, या फिर वो अनिवासी होगा, अनिवासी होगा। बिल्कुल ठीक है, ये बात है बिल्कुल समझ में आई है, और क्योंकि मालूम है पहले से। अगर हम निवासी की बात करते हैं तो निवासी दो प्रकार का होता है। अब वो कौन से हैं, तो एक होता है साधारण निवासी, एक होता है साधारण निवासी, साधारण निवासी, और एक होता है, एक होता है असाधारण, असाधारण, असाधारण निवासी होता है। ये बात भी बिल्कुल मालूम है।
तो इस प्रकार से हम लोग बात करते हैं। तो यहाँ पर जो लिखा हुआ है कि सभी करदाताओं के लिए पहली कंडीशन, दूसरी कंडीशन है कि अनिवासी करदाताओं के लिए, जो अनिवासी करदाता हैं उनके लिए छूटें क्या है, मतलब कि करमुक्त आय कौन कौन सी हैं। गैर नागरिक करदाताओं के लिए करमुक्त आय, तो गैर नागरिक मतलब कि जो भारत के निवासी नहीं हैं, गैर नागरिक कहे जाते हैं, तो उनके लिए क्या क्या है, ठीक है। और उसके बाद है कि कुछ करदाताओं द्वारा अर्जित आयों को करमुक्त आय कहा गया है। तो इसमें देखेंगे कि कुछ करदाताओं द्वारा अर्जित आय, तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं तो देखो प्रत्येक करदाता के लिए, कर्मचारियों के लिए और संस्थाओं के लिए इस प्रकार से इसको भी बांट सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो अभी बताया है सिंपल बातों में कि आयकर अधिनियम के अनुसार कुछ आयों को कुछ आयों को करमुक्त आय में रखा गया है, ठीक है। करमुक्त आय ऐसी आय हैं जिन्हें करदाता की कुल आय की गणना में शामिल नहीं किया जाता और ऐसी आयों पर मतलब कि ऐसी आयों पर कर नहीं दिया जाता या फिर कर की गणना नहीं की जाती है। इन आयों पर कर नहीं लगाया जाता, उन्हें हम करमुक्त आय कहते हैं। ऐसी आयों को चार भागों में विभाजित किया जाता है। सभी करदाताओं के लिए करमुक्त आय, अनिवासी करदाताओं के लिए करमुक्त आय, गैर नागरिक करदाताओं के लिए करमुक्त आय और कुछ करदाताओं द्वारा अर्जित आयों को करमुक्त आय। इसमें यहीं से पूछा गया है कि मान लो अनिवासी में पूछ लिया है तो इनको हम लोग एक एक करके आप लोगों को एक एक बात बताने वाले हैं, चाहे कोई भी बात हो मैं आप लोगों को जरूर बताऊंगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और कुछ बातें जो हैं महत्वपूर्ण बिंदु करके यहाँ पर लिखी हुई हैं, उनको पढ़ लेते हैं कि किस प्रकार से हम लोगों को पढ़ना है, ठीक है। लेकिन जो भी बातें मैं आप लोगों को बताऊंगा, जैसे मान लो कि अब सभी करदाताओं के लिए की बात करते हैं। सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं, जैसे अब यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं कि कृषि आय, अब कृषि आय जो है, कृषि आय, अब कृषि आय किसके लिए टैक्सेबल होगी, किसके लिए टैक्सेबल नहीं होगी, तो कृषि आय जो है वो मैंने बताया हुआ है आप लोगों को, और नहीं बताया है तो अब सुन लीजिए आप लोग कि कृषि आय, यदि यदि कृषि भूमि, यदि यदि कृषि यदि कृषि भूमि यदि कृषि भूमि भारत में स्थित है, कृषि भूमि भारत में भारत में भारत में भारत में स्थित है, भारत में स्थित है तो आयकर से मुक्त है, तो यह तो यह तो यह आयकर तो यह आयकर आयकर से मुक्त है। अब ये बात तो मालूम है, लेकिन अब ये क्वेश्चन यहीं से पूछा गया है कि कि अगर यहीं पे एक एमसीक्यू क्वेश्चन पूछा गया है कि यदि कृषि भूमि, यदि कृषि भूमि जो है वो भारत के बाहर है या फिर मतलब कि कोई दूसरे देश में है तो इस पर टैक्स लगेगा क्या, तो करमुक्त है या नहीं है, तो इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मैंने बता दिया है कि हम लोग इस प्रकार से पढ़ने वाले हैं। अगर हम लोग बात करते हैं तो महत्वपूर्ण बिंदुओं की, इन महत्वपूर्ण बिंदुओं को जरूर देखना है हम लोगों को, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक है, जैसे मान लो यहाँ पर लिखा हुआ है कि भारतीय जीवन बीमा निगम से प्राप्त जो राशि है वो पूर्णतः कर मुक्त है। अब भारतीय जीवन बीमा प्रीमियम, अब भारतीय जीवन बीमा प्रीमियम जिसे हम लोग कहते हैं लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी या लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन, तो जीवन बीमा से प्राप्त जो राशि है वो कर मुक्त है। और याद रखिए कि बोनस सहित कर मुक्त है, बोनस सहित, बोनस सहित कर मुक्त, कर मुक्त है। अब इसके एजम्पशंस को हम लोगों को नहीं पढ़ना है फिलहाल, अभी हम लोग एजम्पशंस को नहीं पढ़ेंगे, मतलब अपवादों को नहीं पढ़ेंगे। अब अपवाद क्या है, इनके बात क्या है, मतलब इनको हम लोग बाद में पढ़ेंगे। जैसे कीमैन का अपवाद क्या है, तो कीमैन जो है बीमा पॉलिसी से प्राप्त जो धन है वो करमुक्त नहीं है, तो ये बात मैं बाद में बताऊंगा आप लोगों को। अपवाद को पहले नहीं करना है, इन चीज़ों को जरूर करना है। तो भारतीय जीवन बीमा निगम से जो प्राप्त राशि है वो पूर्णतः क्या है, तो वो पूर्णतः याद रखिए कि वो पूर्णतः करमुक्त है। पूर्णतः क्या है, तो करमुक्त है। और पूर्णतः याद रखिए कि उसका पूरा का पूरा हिस्सा करमुक्त है या कुछ हिस्सा करमुक्त है या फिर पूरा का पूरा हिस्सा टैक्सेबल है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक है, आंशिक करमुक्त है, पार्ट मतलब कि पूर्णतः करमुक्त है, आंशिक करमुक्त है, इस प्रकार से क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, अगर हम लोग बात करते हैं दूसरे पॉइंट की, और दूसरे पॉइंट में लिखा हुआ है कि अवयस्क जो है माइनर, अवयस्क आय जो है, अवयस्क की आय पंद्रह सौ रुपये तक कर मुक्त है। ये पॉइंट मैंने यहाँ से जो लिखे हुए हैं ना, तो ये मैंने निकाल निकाल के लिखे हुए हैं आप लोगों के लिए। बात जो मतलब कि जो फालतू की बातें हैं वो मैंने यहाँ से हटा दी हैं। ठीक है, तो अवयस्क की आय पंद्रह सौ रुपये तक कर मुक्त है, तो ये बात आप लोगों को याद रखनी है कि अवयस्क जो है, अगर अवयस्क को आय होती है, अब बात आएगी कि अवयस्क जो है वो टैक्स तो नहीं देगा, लेकिन उसका पंद्रह सौ रुपये तक वो टैक्स नहीं, मतलब कि उसको छूट मिलेगी। उसके बाद की अगर इनकम होती है तो उसको उस पर टैक्स देना होगा। ठीक है, तो उसको उस पर टैक्स जो है देना होगा। मान लो कि अब कहेंगे आप लोग कि अवयस्क कैसे कमाएगा, तो जैसे मान लो कि एक बच्चा है, ठीक है, एक एक बच्चा है, उसने पापा के मोबाइल में, मान लो अपने पापा के मोबाइल में, पापा के मोबाइल में यूट्यूब चैनल खोल दिया है। ठीक है, यूट्यूब चैनल खोल दिया है, मतलब कि बना दिया है। अब उससे वो अर्निंग करने लगा, लेकिन अवयस्क है, तो उसके जो, उससे जो अर्निंग करने लगा है तो अब क्या होगा? तो उसकी आय नहीं मानेंगे, बच्चे की आय नहीं है क्या? तो अब ऐसा तो है नहीं है कि अब आप बच्चे जो है वो अवयस्क जो है वो टैक्स नहीं देगा, सरकार को इस प्रकार से तो घाटा हो जाएगा। तो सरकार ने भी कहा है कि पंद्रह सौ रुपये तक वो टैक्स फ्री है, टैक्स नहीं देगा, लेकिन उसके बाद की इनकम पर वो टैक्स देगा। ठीक है, अवयस्क बच्चे की आय जो है, यदि किसी बच्चा अठारह वर्ष की कम उम्र का है तो उसकी जो आय है उस पर उसे टैक्स देना होगा। ठीक है, जैसे हम लोग अगर बात करते हैं, नहीं अगर समझ में आता है तो हम यहाँ पर बात भी कर लेते हैं, वैसे तो समझ में आ गया होगा, मुझे पूरी उम्मीद है। ठीक है, लेकिन फिर भी अगर जैसे मान लो कि कोई बच्चा है जिसकी आय जो है, जिसकी आय मान लो कितनी है, तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं तो एक मान लो कि एक जो पिताजी के एक, एक मतलब कि उनके तीन पुत्र हैं। कितने पुत्र हैं? तीन पुत्र। अब तीनों पुत्रों की जो आय है तो उनकी आय मान लो कि एक की आय है, अगर हम लोग बात करते हैं कि एक की आय है चार हज़ार, एक की आय है छः हज़ार और एक की आय है नौ हज़ार। ठीक है, और तीनों के तीनों बच्चे कैसे हैं? अवयस्क हैं। तीनों के तीनों बच्चे कैसे हैं? अवयस्क हैं। तो अब क्या इन पर इसको टैक्स नहीं देना होगा? जो भी देगा न टैक्स, तो उनको टैक्स नहीं देना होगा क्या? नहीं, ऐसा नहीं है। तो उनको पंद्रह सौ रुपये गुणे तीन, मतलब तीन बच्चे हैं तो पंद्रह तिया पैंतालीस सौ, इतने पे टैक्स नहीं देना है, बाकी की राशि पर टैक्स देना होगा। ठीक है, बाकी की राशि पर टैक्स देना होगा। इस प्रकार से हम लोग समझ सकते हैं। और नेक्स्ट पॉइंट में लिखा हुआ है, तीसरे नंबर पॉइंट में लिखा हुआ है कि परिवार पेंशन की रकम में, परिवार पेंशन की रकम में एक बटे तीन भाग या पंद्रह हजार रुपये तक जो कम हो कर मुक्त है। ठीक है, परिवार की पेंशन, परिवार की पेंशन की रकम एक बटे तीन उसका भाग या फिर पंद्रह हजार रुपये, इन दोनों में से जो कम है वो टैक्स फ्री है। यही अमाउंट बस सिंपल सी बात में एमसीक्यू में यही अमाउंट पूछी जाती है कि पेंशन पर कितना टैक्स फ्री है, पेंशन पर कितना टैक्स फ्री है, या कितने मतलब कि कितना भाग जो है, भाग भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो कितना भाग मतलब कि एक बटे तीन भाग या फिर पंद्रह हजार रुपये जो भी है वो कर मुक्त है। ठीक है, उसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, और ऐसे पॉइंट बहुत से लिखे हुए हैं लेकिन डिटेल में लिखे हुए थे, मैंने कम करके आप लोगों के सामने लिखे हुए हैं। अगर हम लोग बात करते हैं पोस्ट ऑफिस बचत बैंक खाते की ब्याज व्यक्तिगत खाते के संबंध में अगर है तो वो पैंतीस सौ रुपये तक, सॉरी वो पैंतीस सौ रुपये तक जो है वो कर मुक्त है, और संयुक्त खाते के संबंध में ज्वाइंट अगर अकाउंट है तो वह सात हज़ार रुपये तक कर मुक्त है। ठीक है, अगर मान लो पोस्ट ऑफिस में आपका खाता खुला है और उसमें आपको ब्याज मिलता है तो ब्याज जो है वो पैंतीस सौ रुपये तक सिंगल अकाउंट में, व्यक्तिगत खाता मतलब पर्सनल अकाउंट में पैंतीस सौ रुपये, और अगर ज्वाइंट अकाउंट है तो उसमें सात हज़ार रुपये तक का ब्याज जो है वो कर मुक्त रहेगा। और बाकी के मतलब कि उससे अगर ज़्यादा आप लोग कमाते हैं या उससे ज़्यादा आप अगर आपको ब्याज मिलता है तो आपको उस पर टैक्स देना होगा। अगर हम लोग बात करते हैं घरेलू कंपनी है, घरेलू कंपनी से जो प्राप्त लाभांश मिला है, घरेलू कंपनी से, घरेलू कंपनी है, विदेश की कंपनी नहीं है, याद रखिएगा। घरेलू कंपनी से अगर हमने प्राप्त लाभांश है तो पूर्णतः क्या है, करमुक्त है, ठीक है, क्योंकि कंपनी ने कंपनी ने टैक्स दिया होगा, इसीलिए जो कंपनी का लाभांश मिलता है उस पर हमें टैक्स नहीं देना होता, इसीलिए ये करमुक्त है, ठीक है। एक विद्यार्थी को जो स्कॉलरशिप मिलता है, एक विद्यार्थी को जो छात्रवृत्ति मिलती है, वो क्या है, तो वो करमुक्त है, ठीक है, वो क्या है, तो वो भी करमुक्त है। इस बात को भी याद रखना है, हाईलाइट कर दिया है मैंने इनको, ठीक है। अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं और लिखा हुआ है कि एक मान लो यहाँ पर एक कॉफ़ी के पौधे के पुनर्रोपण, एक कॉफ़ी के पौधे के पुनर्रोपण पुनर्रोपण के लिए भारतीय कॉफ़ी बोर्ड से जो प्राप्त आर्थिक सहायता है वो करमुक्त है, ठीक है। अब कॉफ़ी की बात करें, जैसे मान लो रबड़ की बात करें, कॉफ़ी, इलायची या अन्य किसी अधिसूचित वस्तु का भारत में उत्पादन तथा निर्माण करने वाले करदाता को निम्न कार्यों के लिए रबड़ बोर्ड, कॉफ़ी बोर्ड, मसाला बोर्ड से यदि कोई आर्थिक सहायता प्राप्त होती है तो वो पूर्णतः धन क्या है, करमुक्त है, धारा 10 की सब धारा 31 के अनुसार, ठीक है। उपर्युक्त पौधों के उपर्युक्त प्रकार के पौधे पुनः लगाने और उनका पुनर्स्थापन करने हेतु अथवा इन वस्तुओं की खेती के लिए प्रयोग होने वाली भूमि के नवीनीकरण अथवा समीकरण हेतु। ये बात पूरी लिखी हुई है, लेकिन मैंने आप लोगों को पढ़ के बताई है कि यहाँ पर कॉफ़ी की बात नहीं होगी। कॉफ़ी हो, अगर हम लोग कॉफ़ी की बात करें, यहीं पर कुछ पौधे और भी हैं, जैसे अगर हम लोग बात करते हैं रबड़ की, रबड़ की, ठीक है, और बात करते हैं इलायची की, इलायची की बात करते हैं, इलायची की बात करते हैं, अथवा अन्य, अथवा अथवा अन्य अथवा अन्य अधिसूचित वस्तु का अधि अधिसूचित अधिसूचित वस्तु का, ठीक है, मतलब कि ऐसी कोई सूचित वस्तु है उसको भी हम लोग इसमें शामिल करेंगे, ठीक है। ये बात बिल्कुल समझ में आ रही होगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है कि एक क्रिकेटर खिलाड़ी को, एक क्रिकेट खिलाड़ी को क्रिकेट मैच से प्राप्त जो राशि है, जो उसके स्वयं के हित के लिए आयोजित किया गया हो, वो कर योग्य है, कर मुक्त नहीं है, क्या है, तो वो कर योग्य है, ठीक है। इस बात को या समझ लीजिए कि वो क्या है, तो वो कर योग्य है।
अगर हम लोग बात करते हैं कि संसद में अगर मान लो कि संसद सदस्य अथवा राज्यों के विधानमंडलों के सदस्यों के भत्ते जो हैं वो क्या हैं, तो वो भी हमारे करमुक्त होते हैं, ठीक है। अगर हम लोग बात करते हैं कि हिंदू अविभाजित परिवार, हिंदू अविभाजित परिवार की बात करते हैं तो हिंदू अविभाजित परिवार की आय प्राप्त जो है, आय से प्राप्त जो है हिस्सा करमुक्त है। अगर हिंदू अविभाजित परिवार की आय से हमें अगर कुछ हिस्सा मिला है तो वो हिस्से पर हमें टैक्स नहीं देना होगा, तो वो क्या है, तो वो करमुक्त है, ठीक है। तो इतनी बातें मैंने अभी आप लोगों को बताई हैं। वैसे तो और भी बातें हैं, ये भी बातें हैं देखो लिखी हुई हैं मैंने, इसीलिए कि आप लोगों को एक एक करके सारी बातें बताई जाएँ। फिर उसके बाद हम लोग इनके क्वेश्चन भी करने वाले हैं। दस क्वेश्चन हैं लेकिन आप लोगों के काफ़ी काम आने वाले हैं, ठीक है। अगर हम लोग बात करते हैं क्वेश्चन क्वेश्चन की बात करेंगे बाद में, पहले हम लोग इनको देख लेते हैं कि अगर मान लो कि रजिस्टर्ड फर्म की आय से अगर हमें प्राप्त हिस्सा है तो वो भी हमारा करमुक्त है, क्योंकि मान लो कि हमने साझेदारी है, ठीक है। अब साझेदारी ने पहले ही टैक्स दिया होगा, टैक्स दिया होगा तो अगर इससे हमें आय मिलती है तो अब हम दोबारा से फिर टैक्स नहीं लग जाएगा, तो इसीलिए ये करमुक्त है, ठीक है। अगर हम लोग बात करते हैं कि प्रत्यक्ष कर केंद्रीय बोर्ड से मिस्टर एक्स को आयकर पर किताब लिखने के लिए प्राप्त जो है इनाम मिला है और वो भी क्या है, करमुक्त है, ठीक है। वो भी क्या है, तो वो भी करमुक्त है। दस वर्षीय नेशनल प्लान सर्टिफिकेट पर प्राप्त जो ब्याज है वो भी हमारा करमुक्त है। दस वर्षीय नेशनल प्लान सर्टिफिकेट पर ब्याज जो है वो भी करमुक्त है। पंजाब नेशनल बैंक से बचत खाते पर जो प्राप्त ब्याज है वो कर योग्य है। याद रखिए कि बचत खाता, ठीक है, बचत खाता पर अगर मान लो कि ब्याज की बात करते हैं तो सिर्फ हम लोगों को पोस्ट ऑफिस, पोस्ट ऑफिस में अगर हम लोगों का खाता है और अगर हम लोगों का पर्सनल अकाउंट है, अगर हम लोगों का पर्सनल अकाउंट है तो ब्याज की राशि कितनी हो, पैंतीस सौ रुपये तक, तो क्या है, तो पैंतीस सौ रुपये तक करमुक्त है। और यदि ज्वाइंट अकाउंट है, ज्वाइंट अकाउंट है तो ब्याज की राशि कितनी है, तो ब्याज की राशि है सात हज़ार, तो यहाँ तक, यहाँ तक करमुक्त है, ठीक है। बात करते हैं केरल। केरल राज्य सरकार की लॉटरी से जीती गई राशि जो है वो कर योग्य है। लॉटरी से कोई भी राशि जीते तो इस पर टैक्स लगता है, ये आप लोगों ने भी देखा होगा, ठीक है। सात प्रतिशत पूंजी विनियोग बॉन्ड पर प्राप्त जो ब्याज है वो कर मुक्त है, ठीक है। सट्टे के व्यापार से आय हमारी कर योग्य होती है। सट्टे के व्यापार से अगर कोई आय है तो वो हमारी कर योग्य है, कर मुक्त नहीं होती है। प्रमाणित प्रोविडेंट निधि से प्राप्त जो है राशि वो कर मुक्त है। प्रमाणित प्रोविडेंट निधि, ठीक है। ये बात मैंने प्रोविडेंट फंड से चार प्रकार के प्रोविडेंट मतलब कि फंड जो है वो चार प्रकार के होते हैं। ये पूरी क्लास बनाई हुई है, पूरी एक क्लास बनी हुई है, इसमें आप लोग देख सकते हैं अच्छी तरीके से एक एक बात को मैंने आप लोगों को लिए क्लियर किया हुआ है, ठीक है।
राहत बॉन्ड पर अगर हमारा कोई ब्याज मिलता है तो वो भी हमारा कर मुक्त है। चार्टर्ड अकाउंटेंट की आय कर मुक्त होती है, ठीक है। बैंक के बचत खाते पर ब्याज जो है वो कर योग्य है। मैंने बताया ना कि पोस्ट ऑफिस पर सिर्फ ये सुविधा मिलती है, बाकी की चाहे पीएनबी का बैंक हो, चाहे कोई का भी बैंक हो, कोई सा भी बैंक हो, सभी के खाते पर ब्याज जो है वो कर योग्य है। डाकघर के बचत खाते पर ब्याज जो है वो दो हज़ार रुपये कर मुक्त है, ठीक है। तो इसको यहाँ से कट करेंगे क्योंकि ये जो है ये स्टेटमेंट सही नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। इसको यहाँ से हम लोग इरेज कर देते हैं, ये स्टेटमेंट सही नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। इसको हम लोग यहाँ से इरेज कर देते हैं। अगर हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट की, और नेक्स्ट में लिखा हुआ है कि हिंदू अविभाजित परिवार की आय हिस्सा जो है वो करमुक्त है, ठीक है, पता है, ऊपर ही भी बताया था कि कृषि आय क्या है, करमुक्त है, क्योंकि अभी मैंने लिख के बताया आप लोगों को कि विदेशी कृषि आय जो है वो करमुक्त है, सॉरी कर योग्य है, और राष्ट्रीय योजना प्रमाण पत्र जो है वो करमुक्त है। ऐसी मतलब कि बहुत सी जो आय हैं वो करमुक्त होती हैं और कुछ आय कर योग्य हैं। सड़क पर प्राप्त धन जो है वो सत्तर हजार तक कर योग्य है, ठीक है। और ये भी स्टेटमेंट हम लोगों का जो है वो सही नहीं लिखा हुआ है, इसकी भी हम लोग बाद में बात करेंगे, क्योंकि ये स्टेटमेंट जो है ये भी स्टेटमेंट गलत लिखा हुआ है, ठीक है। ये इसको भी हम लोग यहाँ से हटा देते हैं। और ढाका में अगर हम लोग बात करते हैं कि ढाका में स्थित कृषि भूमि पर जो है वो कर योग्य है, वो मैंने बताया है कि विदेश की बात करते हैं। स्वर्ण जमा बॉन्ड से प्राप्त जो ब्याज है वो करमुक्त है। और संसद के सदस्य का वेतन जो है, संसद के अगर हम लोग सदस्य के वेतन की बात करते हैं तो इसमें अगर हम लोग बात करते हैं कि संसद सदस्य का जो वेतन है वो, तो यहाँ पर जो है कि एक सेकेंड, यहाँ पर ये गलत लिखा हुआ है कि ये यहाँ पर अगर हम लोग लिखते हैं तो संसद सदस्य के भत्ते करमुक्त करमुक्त हैं, ठीक है। संसद सदस्य के जो भत्ते हैं वो करमुक्त हैं। तो यहाँ पर मैंने जो बातें बताई हुई हैं उसमें कुछ बातें जो हैं वो टाइपिंग एरर की वजह से गलत लिखी हुई हैं, इसको हम लोग संशोधन करके आप लोगों को दोबारा से बताएंगे। ये भी गलत लिखा हुआ है और ये भी जो है इसको मैंने सुधार करके ये लिख दिया है, ठीक है। वो हो जाता है कुछ कुछ टाइपिंग एरर में हो जाता है। तो इतनी बातें मैंने, वैसे तो और भी बातें हैं, बहुत बातें हैं, ठीक है। कंपनी के बारे में तो मैंने अभी बताई ही नहीं है आप लोगों को, इसीलिए मैंने कहा है कि ये टॉपिक जो है ये पार्ट दो पार्ट तीन में भी हो सकता है, ठीक है। अगर हम लोग बात करते हैं एमसीक्यू क्वेश्चन की, और लिखा हुआ है कि एक नाबालिग, नाबालिग का मतलब यहाँ पर क्या है, नाबालिग का मतलब यहाँ पर अवयस्क से है, ठीक है भाई, अवयस्क से है।
तो एक नाबालिग बच्चे की आय जो है अभिभावक करदाता की आय में जोड़ी जाएगी यदि वह पंद्रह सौ रुपये से अधिक है, पंद्रह सौ रुपये तक है, या फिर नाबालिग को संपूर्ण आय, या फिर ना वो नाबालिग की संपूर्ण आय जोड़ी जाएगी, या फिर पंद्रह सौ रुपये से अधिक जोड़ी जाएगी, या पंद्रह सौ रुपये तक है तो जोड़ी जाएगी, या फिर इनमें से कोई नहीं। ये एक नाबालिग जो है बच्चा है उसकी आय अभिभावक की करदाता जो है करदाता की आय में जोड़ी जाएगी यदि वह यदि वह क्या है। तो अगर हम लोग इसकी बात करते हैं तो इसका राइट आंसर आप लोगों ने बिल्कुल लगा लिया होगा कि इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा कि अगर जो है अवयस्क की आय पंद्रह सौ रुपये से अधिक होती है तो उसकी आय हम लोग करदाता की आय में जोड़ते हैं। ये बात बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। अगर हम लोग दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और दूसरा क्वेश्चन लिखा हुआ है कि यदि संसद सदस्य को प्राप्त होने वाला दैनिक भत्ता, यही क्वेश्चन यहाँ पर लिखा हुआ था कि दैनिक भत्ता जो है वो पूर्णतः करमुक्त करयोग्य है, पूर्णतः करमुक्त है, आंशिक, ये लिखा हुआ है आंशिक करमुक्त है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर जो है वो आप लोगों को बताना है। तो संसद सदस्य को प्राप्त होने वाला दैनिक भत्ता जो है वो पूछा गया है कि करमुक्त है, करयोग्य है, या फिर आंशिक करमुक्त है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका जो सही आंसर है कि संसद सदस्य को मिलने वाला भत्ता जो है वो पूर्णतः करमुक्त है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा बी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर तीन की बात करते हैं, और तीन नंबर क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि शिक्षा के व्यय हेतु, शिक्षा के व्यय हेतु एक छात्र के द्वारा सरकार से प्राप्त अगर छात्रवृत्ति जो है मिलती है, छात्रवृत्ति जो है वो मिलती है, तो बताइए कि वो कर करमुक्त है, कर योग्य है, आंशिक आय है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो मैंने बताया ना कि इसी प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मेरा पढ़ाने का तरीका थोड़ा सा अलग है क्योंकि मैं आप लोगों के लिए पहले को, कोशिश करता हूं कि कॉन्सेप्ट बताया जाए, ठीक है। चाहे हम ऐसे जैसे मान लो कि मैंने हिंदी की क्लास शुरू की है, तो बस आप लोगों से यही गुजारिश है कि आप लोग जिस प्रकार से Commerce को सपोर्ट करते हैं और सब्जेक्ट को सपोर्ट करते हैं, तो हिंदी की क्लास को भी सपोर्ट करें। जो भी मैं आप लोगों के लिए करना चाहता हूँ उसमें थोड़ा सा सपोर्ट ज़रूर करें, क्योंकि अभी हम लोग नई नई क्लासों को शुरू कर रहे हैं, ठीक है। तो इसका सही आंसर जो है वो आप लोगों को बताना है, ठीक है। और सभी लोग जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करके रखें, ठीक है। मैं आप लोगों के लिए मतलब कि आप लोगों को कुछ जानकारियाँ प्रदान जरूर करूंगा और जो आप लोगों के लिए बेनिफिशियल है, ठीक है। तो इसका सही आंसर जो है वो है करमुक्त। बिल्कुल सही आंसर है कि आप लोगों ने बिल्कुल सही आंसर लगाया है। इसका राइट आंसर क्या है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है करमुक्त है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है, क्वेश्चन नंबर की तरफ चलते हैं और क्वेश्चन नंबर चार में लिखा हुआ है कि क्वेश्चन नंबर चार में लिखा हुआ है कि शिक्षा के व्यय, शिक्षा के व्यय हेतु एक छात्र के द्वारा निजी कंपनी से जो है प्राप्त की गई छात्रवृत्ति जो है वो होगी। तो निजी कंपनी से अगर कोई छात्रवृत्ति मिली है, सरकार से मिलती है, तब तो मैंने बढ़ाया कि करमुक्त है, लेकिन अगर निजी कंपनी से अगर प्राप्त छात्रवृत्ति मिलती है तब बताइए कि वो करमुक्त है या फिर कर योग्य है या फिर आकस्मिक आय है या फिर इनमें से कोई नहीं है। तो इसका सही आंसर बताना है कि शिक्षा के व्यय हेतु एक स्टूडेंट है, उसने निजी कंपनी से कुछ मतलब की छात्रवृत्ति प्राप्त की है तो वो करमुक्त है, करयोग्य है, आंशिक आय है, आकस्मिक आय है सॉरी, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है कि शिक्षा के व्यय हेतु एक छात्र के द्वारा निजी कंपनी से प्राप्त की गई छात्रवृत्ति तो वो भी क्या है, तो वो भी यहाँ पर करमुक्त है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि सचिन जो है, सचिन के लाभ के लिए, सचिन के लाभ के लिए भारत के क्रिकेट, मतलब कि सचिन के लाभ के लिए, सचिन को लाभ कर, लाभ देने के लिए भारत के क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड के द्वारा एक क्रिकेट मैच का आयोजन किया जाता है, ठीक है, जहां उन्हें अस्सी हजार रुपये प्राप्त होते हैं। किसे, ठीक है, जहां उसे, जहां उन्हें अस्सी हजार रुपये प्राप्त होते हैं, तो यह राशि जो है वो कर मुक्त है, कर योग्य है, कर मुक्त आय है, आकस्मिक आय है, पूर्णतः कर योग्य राशि है या फिर आंशिक कर योग्य राशि है। तो इसका सही आंसर जो है वो बताना है कि सचिन के लाभ के लिए, सचिन को लाभ देने के लिए भारत के क्रिकेट, भारत के क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड के द्वारा एक क्रिकेट मैच आयोजित किया जाता है जहां उन्हें अस्सी हजार रुपये प्राप्त होते हैं, यह राशि होगी। तो यह राशि कैसी राशि होगी, तो इसका राइट आंसर जो है वो बताना है। तो याद रखिए कि यह राशि जो है तो वो पूर्णतः कैसी होगी, तो पूर्णतः कर योग्य राशि होगी। ये बात मैंने ऊपर आप लोगों को बताई थी, यहाँ पर बताई थी मैंने, अभी बता देते हैं कि एक क्रिकेट खिलाड़ी की बात बताई थी यहाँ पर। ये बात देखो यहाँ पर क्या है, कर योग है, ठीक है। तो जो भी बात बताई हुई है उसमें से बहुत सी बातें आप लोगों की काफ़ी आप लोगों के लिए हेल्पफुल होने वाली हैं, तो इनको आप लोग ज़रूर स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जिससे कि आप लोगों को लिखने की भी ज़रूरत ना पड़े, ठीक है। ये लिखिए, ठीक है, इसको आराम से आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है, इसको भी ले लीजिए, ठीक है, ये ये भी हो गया, ठीक है, इसको भी ले लीजिए, ठीक है। तो और भी जो बातें हैं वो मैं आप लोगों को अगली क्लास में भी पूरी करा दूंगा। वैसे तो मैंने ज़्यादातर बातें जो हैं वो करा दी हैं। अब कंपनी को हम लोगों को पढ़ना है और हम लोगों को कर्मचारियों को पढ़ना है, बस हो गया हम लोगों का ये टॉपिक। अगर हम लोग बात करते हैं, आगे पढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि एक गुमशुदा है, एक गुमशुदा कुत्ते को खोजकर लाने के लिए दस हजार रुपये का पुरस्कार घोषित किया गया। पुरस्कार जो है घोषित किया गया। मिस्टर अजीत कुत्ता खोजकर लाया और पुरस्कार प्राप्ति, प्राप्त किया। यह राशि निम्न में से क्या होगी? यह पूछा है कि एक कुत्ता है, उसको खोजकर लाने वाले को दस हजार रुपये का पुरस्कार घोषित किया गया पहले से। अब मिस्टर जो अजीत हैं वो कुत्ता खोज कर लाए और उनको वो राशि प्राप्त हुई या उनको वो पुरस्कार राशि प्राप्त हुई। अब वो राशि जो है उनको जो प्राप्त हुई है वो राशि पूछा गया है कि वो पूर्णतः कर योग्य राशि है, पूर्णतः करमुक्त राशि है, आकस्मिक आय है या फिर इनमें से कोई नहीं। अब यहाँ पर दो क्वेश्चन बनेंगे कि अगर पुरस्कार घोषित किया जाता है और अगर पुरस्कार घोषित नहीं किया जाता है, दो बातें होती हैं, ठीक है। अब मैं आप लोगों को बताऊंगा, अभी बताऊंगा, पहले इस क्वेश्चन को पहले सॉल्व कर लेते हैं कि एक गुमशुदा कुत्ते को खोज कर लाने के लिए दस हजार रुपये का पुरस्कार घोषित किया, मिस्टर एक्स ने उसे पाया, मिस्टर अजीत ने उसके, उसको मतलब कि राशि को प्राप्त किया, तो वो राशि टैक्सेबल होगी या नहीं होगी। तो यहाँ पर अगर हम लोग इस बात की सही आंसर करते हैं तो ये राशि है कर योग्य होगी। अब क्यों होगी, क्यों होगी तो इसकी बात हम लोग बताएंगे कि यदि हम लोग यहाँ पर लिख लेते हैं कि यदि पुरस्कार, पुरस्कार, पुरस्कार पहले ही, पहले ही घोषित, घोषित कर दिया, कर दिया जाता है, यदि पुरस्कार पहले ही घोषित कर दिया जाता है तो, तो पुरस्कार राशि, पुरस्कार राशि, पुरस्कार राशि कर योग्य होगी। तो कैसी होगी पुरस्कार राशि? तो पुरस्कार राशि जो है वो कर योग्य होगी। और यदि दूसरी बात है कि यदि, यदि पुरस्कार, यदि पुरस्कार पहले, पहले घोषित, पहले घोषित नहीं किया जाता, पहले घोषित नहीं किया जाता तो मिलने वाली, मिलने वाली जो भी, जो भी, जो भी राशि है वो करमुक्त, करमुक्त राशि होगी। मतलब कि वो राशि कैसी होगी, अगर पुरस्कार पहले घोषित नहीं किया जाता है तो वो राशि करमुक्त होगी, और अगर ये पुरस्कार पहले ही घोषित किया जाता है तो वो राशि कर योग्य होगी। तो ये बात यहाँ पर क्लियर हो गई। अगर हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में कि एक शैक्षिक संस्था है जिसका उद्देश्य लाभ कमाना नहीं है, अब की आय किस धारा के अंतर्गत करमुक्त है। एक शैक्षिक संस्था है और जिसका जो है लाभ कमाना, उसका मतलब कि उसका उद्देश्य जो है वो लाभ कमाना नहीं है, तो वो किस सेक्शन के अंतर्गत करमुक्त होगी? तो वो किस सेक्शन के अंतर्गत करमुक्त होगी? दस, दस धारा दस तेईस, मतलब कि धारा दस तेईस के अनुसार सब सेक्शन, धारा अस्सी जी के अनुसार, या धारा दस बी के अनुसार, या फिर धारा तेईस बी के अनुसार। तो यहाँ पर पूछा गया है, तो इसका राइट आंसर है कि जो राशि जो है करमुक्त होगी तो वो धारा दस तेईस सी के अनुसार जो है वो करमुक्त होगी। तो इसका राइट आंसर है ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है, क्वेश्चन नंबर की बात करते हैं, और क्वेश्चन नंबर में लिखा हुआ है, और क्वेश्चन नंबर आप लोगों का अच्छी तरीके से मालूम है कि एक अवयस्क बच्चे की आय जो है निम्न में से कितने रुपए तक जो है वो करमुक्त पूछी गई है, तो वो कितने रुपए तक करमुक्त होती है। तो इस समय पर हम लोगों को इसमें मतलब कि ज़्यादा समय नहीं कर, खराब करना है, तो इसकी राइट आंसर क्या हो जाएगा, पंद्रह सौ रुपये जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है, क्वेश्चन नंबर की बात करते हैं नौ नंबर में कि फर्म से मिलने वाली फर्म से मिलने वाली निम्न में से कौन सी आय एक साझेदार के लिए करमुक्त है। तो फर्म की आय फर्म की आय में लाभ का हिस्सा, साझेदारी फर्म से वेतन, या फिर साझेदारी फर्म से ब्याज, या फिर उपरोक्त तीनों। तो फर्म से मिलने वाली निम्न में से कौन सी आय साझेदार के लिए करमुक्त है? तो फर्म से फर्म की आय में लाभ का हिस्सा, या इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, और आज का हम लोगों का आखिरी क्वेश्चन लिखा हुआ है कि क्वेश्चन नंबर में लिखा हुआ है कि डाक खाने में व्यक्तिगत बचत खाते पर अधिकतम ब्याज करमुक्त है, अधिकतम ब्याज कितना करमुक्त है? तो इसका राइट आंसर जो है व्यक्तिगत खाता है, मतलब पर्सनल अकाउंट है, और संयुक्त अगर खाता लिखा होता तो बात अलग होती। तो इसका राइट आंसर जो है वो कितना हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हम लोगों का, इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हम लोगों का पैंतीस सौ, इसका सही आंसर हो जाएगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पैंतीस सौ इस रुपये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और अगर संयुक्त खाता अगर होता तो संयुक्त अगर हम लोगों को बचत खाता होता तो हम लोगों का कितनी राशि होती? तो वो राशि सात हज़ार रुपये तक करमुक्त होती। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर क्या होता? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर है पैंतीस सौ रुपये। ठीक है, तो अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप लोग SP Education चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए अगली क्लास में अगर हम लोग बात करते हैं तो मैं आप लोगों को वित्तीय विवरण, ठीक है, जो बहुत दिनों से मैंने नहीं बताए हैं, तो वो मैं वित्तीय विवरण की क्लास करने वाला हूँ। इसके एमसीक्यू की बात हम लोग उसके बाद करेंगे, पहले आप लोगों को डिटेल बताएंगे, फिर उसके बाद इनके एमसीक्यू की क्लास करने वाले हैं। लेकिन Income tax में, Income tax में अगर हम लोग बात करते हैं तो इसी का जब हम लोग क्लास नंबर सिक्स को करेंगे तो इसी का पार्ट टू करने वाले हैं, इसी का पार्ट टू करेंगे, जो मैंने बताया है उसको और करेंगे और भी बताएंगे, ठीक है। तो अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप लोग SP Education चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको शेयर करें। तो आज की क्लास के लिए thank you, thank you for watching.